हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे और अपने घर पर सुरक्षित होंगे। मैं ज्योति आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल studypoint पर, जहां पर हम पढ़ते हैं mathematics for BSc1year। And इस क्लास में हम पढ़ेंगे फर्स्ट सेमेस्टर की फर्स्ट बुक डिफरेंशियल कैलकुलस, जिसमें हम करेंगे बच्चों ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आज आपके चैप्टर Continuity and Differentiability के। इससे जो पहले तीन चैप्टर्स हैं sequence, infinite series and limits, उनके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हम कर चुके हैं। आज इनके जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, वो मैं यहाँ पे आपको कराऊंगी। तो सबसे पहले Continuity का एक क्वेश्चन है, क्या है? The value of k for which function of x is equals to this is continuous at x is equals to zero shall be. Four options आपके सामने हैं। पहली बात तो बच्चों ये कि मैंने आपको पहली वीडियोस में भी ये बात बताई है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करने के लिए भी सबसे पहले आपका बेस क्लियर होना चाहिए, ठीक है, जिसके लिए मैंने पहले वीडियोस डाल रखी हैं इन सभी चैप्टर्स की। अगर आपने कर लिए हैं ये सभी चैप्टर्स तो अच्छी बात है, और अगर नहीं किए हैं तो आप कर लेना, ठीक है, क्योंकि जब तक आपको बेस क्लियर नहीं होगा तब तक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में आपको कुछ भी समझने, समझ में आने वाला नहीं है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में मोस्टली आपसे बहुत छोटी-छोटी चीज़ें भी पूछ ली जाती हैं, ठीक है। तो आपको बहुत छोटी-छोटी चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान रखना है, फॉर्मूले वगैरह पे, तो सभी चीज़ आपको अच्छे से पढ़ते हुए चलना है। अब बात आती है Continuity की, कोई भी फंक्शन कंटिन्यूअस कब होता है, तो इसके लिए मैंने आपको क्या बताई थी, एक कंडीशन बताई थी कि अगर हम क्या निकालें, लेफ्ट हैंड लिमिट निकालें और राइट हैंड लिमिट निकालें, तो अगर left hand limit right hand limit के इक्वल आ जाती है और दोनों ही टर्म्स किसके इक्वल आ जाती हैं, फंक्शन ऑफ ए के इक्वल आ जाती हैं, तो इस कंडीशन में हमारा फंक्शन क्या होगा, कंटिन्यूअस होगा किस पे, x is equals to a पर। यानी कि हमारा फंक्शन किसी भी पॉइंट पर कंटिन्यूअस कब होगा, अगर हम फंक्शन में क्या पुट करें, x की जगह उस पॉइंट को पुट करें और उस पर क्या निकालें, वैल्यू निकालें, तो जो वैल्यू उसकी आएगी वो किसके इक्वल होनी चाहिए, एल एच एल और आर एच एल के इक्वल आनी चाहिए, ठीक है। तो अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है तो आपका फंक्शन कंटिन्यूअस होगा उस पॉइंट पे, अदरवाइज नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ से देखिए, अब आपको जो भी क्वेश्चन दिया हुआ है उसमें क्या कहा है, the value of k for which function of x is equals to this, यानी कि k की वैल्यूज के लिए फंक्शन ऑफ x किसके इक्वल है, ऊपर वाली टर्म, यानी कि sine five x upon three x के इक्वल है। कब, if x does not equals to zero, अगर x की वैल्यू जीरो के इक्वल नहीं है तो फंक्शन ऑफ x कितना है, ये है, और फंक्शन ऑफ x की वैल्यू k के इक्वल है किस कंडीशन में, अगर x किसके इक्वल है, जीरो के इक्वल है, ठीक है। Is continuous at x is equals to zero, यानी कि जो हमारा फंक्शन है वो कंटिन्यूअस है किस पे, x is equals to zero पर। द वैल्यू ऑफ k, k की वैल्यू आपको फाइंड करनी है, तो k की वैल्यू क्या होगी, फोर ऑप्शंस आपके सामने हैं। इन्होंने कहा है फंक्शन जो है वो कंटिन्यूअस है किस पर, x is equals to zero पर, तो उसके लिए k की वैल्यूज क्या होंगी, जबकि a ऑप्शन दे रखा है वन अपॉन थ्री, b दे रखा है थ्री अपॉन फाइव, c दे रखा है जीरो, d दे रखा है फाइव अपॉन थ्री, ठीक है। तो यहाँ से देखिए इसका पता कैसे करेंगे, अगर फ़ंक्शन क्या है continuous at x is equals to zero पे तो इसका मतलब इसकी एल एच एल और आर एच एल क्या आई होंगी बच्चों? इक्वल आई होंगी। इक्वल आई होंगी तो सबसे पहले हम उनकी वैल्यू निकाल लेते हैं। और दूसरी बात क्या है? यहाँ से देखिए, सबसे पहले अगर हम एल एच एल की बात करें तो एल एच एल कितना होगा? X is equals to zero पर निकाल लें तो function of zero minus zero क्योंकि फ़ंक्शन क्या होता है? ए माइनस ज़ीरो ए की वैल्यू कितनी है? ज़ीरो ज़ीरो माइनस ज़ीरो किसके इक्वल आएगा? Limit h tends to zero function of zero minus h यानी कि फ़ंक्शन में क्या करोगे? X की जगह ज़ीरो माइनस एच पुट करोगे, ठीक है? तो यहाँ से देखिए फ़ंक्शन में x की जगह ज़ीरो माइनस एच पुट करोगे तो अगर x zero के इक्वल नहीं है, ये कंडीशन क्या है? If x does not equal to zero तो उस कंडीशन में x फ़ंक्शन आपका किसके इक्वल है? Sine five x upon three x के इक्वल है। तो इसमें आप x की जगह क्या पुट कर दोगे? ज़ीरो माइनस एच पुट कर दोगे। तो यहाँ से टर्म आ जाएगी limit h tends to zero यहाँ पे टर्म आ जाएगी sine five zero minus h और अपॉन में टर्म कितनी है? थ्री इंटू एक्स की जगह पुट करोगे ज़ीरो माइनस एच ठीक है? यहाँ से देखिए ज़ीरो में से माइनस करोगे एच तो कितना हो जाएगा? माइनस के एच ही रहेगा। तो limit h tends to zero sine sine में माइनस साइन आगे ले लें तो माइनस के साइन फाइव एच और अपॉन में टर्म कितनी हो जाएगी? माइनस के थ्री एच माइनस से माइनस कैंसिल आउट तो टर्म बन गई limit h tends to zero sine five h upon three h ठीक है? तो अब यहाँ से देखिए, अगर हम h की जगह ज़ीरो पुट कर रहे हैं तो आपकी फॉर्म कौन सी बन रही है? ज़ीरो अपॉन ज़ीरो क्योंकि साइन ज़ीरो की वैल्यू ज़ीरो और अपॉन में टर्म भी क्या आ जाएगी? H की जगह ज़ीरो पुट करते हैं ज़ीरो तो फॉर्म बन रही है ज़ीरो अपॉन ज़ीरो तो यहाँ पे आप एल हॉस्पिटल रूल अप्लाई कर सकते हो तो यहाँ पे लिखेंगे by L Hospital rule. Indeterminate forms वाले चैप्टर में मैंने आपको कराया था, इसके अकॉर्डिंग क्या होता है कि जो भी आपका फ़ंक्शन होगा, उसका आप क्या कर दोगे? डिफ्रेंशिएशन कर दोगे अलग अलग तो limit h tends to zero sine five x का डिफ्रेंशिएशन करोगे कितना आएगा? कोज फाइव एक्स आएगा तो सॉरी एच है तो यहाँ पे कितना आएगा? कोज फाइव एच और एच की मल्टीप्लाई में जो भी टर्म है वो कैसी आ जाती है? इनटू में। तो यहाँ से फाइव किसमें चला जाएगा? इनटू में और अपॉन में कितना है? थ्री एच एच का डिफ्रेंशिएशन करोगे वन हो जाएगा तो यहाँ से टर्म कितनी आ जाएगी? थ्री जब आप इसमें लिमिट पुट करोगे एच की जगह ज़ीरो पुट करोगे तो कोस ज़ीरो की वैल्यू कितनी होती है? वन होती है। तो वन की मल्टीप्लाई फाइव में करोगे कितना आ जाएगा? फाइव और अपॉन में कितना है? थ्री इसका मतलब L H L left hand limit कितनी आ गई? फाइव अपॉन थ्री आ गई। एक बार यहाँ तक नोट कीजिए। अब सेम किसके लिए करेंगे बच्चों? आर एच एल के लिए करेंगे। तो मैं इसी में करके दिखा रही हूँ आपको। आर एच एल में क्या लोगे लिमिट? फ़ंक्शन लोगे ज़ीरो प्लस ज़ीरो तो यहाँ पे कितना आएगा? ज़ीरो प्लस एच तो इसमें आप रखोगे ज़ीरो प्लस एच तो यहाँ पे आपका माइनस साइन नहीं आएगा तो आपकी ओनली टर्म यही आ जाएगी और फिर आप इसको सॉल्व करोगे तो आपकी आर एच एल भी कितनी आ जाएगी? फाइव अपॉन थ्री आ जाएगी, ठीक है? तो इस तरीके से आपकी एल एच एल किसकी इक्वल आ जाएगी बच्चों? आर एच एल के इक्वल आ जाएगी, ठीक है? तो यहाँ से हम लिखेंगे since L H L is equals to R H L. यहाँ पे मैं करके दिखा रही हूँ, जब आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करोगे तो आपको डायरेक्टली क्या करना है, एल एच एल आप निकाल के देख लोगे। क्वेश्चन में आपको पता है कि आर एच एल दे रखी है, क्या फंक्शन दे रखा है continuous x is equals to zero पे, तो आर एच एल निकालने की आपको जरूरत ही नहीं है, क्योंकि आपको डायरेक्टली अगर क्वेश्चन में गिवन है तो इसका मतलब L H L R H L के इक्वल आएगी, और हमारी एल एच एल आ कितनी रही है फाइव अपॉन थ्री, तो आर एच एल भी फाइव अपॉन थ्री आएगी। तो अगर ये वाली कंडीशन लग रही है so then the function is the function is continuous is continuous at x is equals to 0 if x is equals to 0 पे जो फंक्शन है वो कंटिन्यूअस होगा किस कंडीशन में, अगर एल एच एल किसके इक्वल आए बच्चों, आर एच एल के इक्वल आए, और कितनी आए, फंक्शन ऑफ जीरो के इक्वल आए। फंक्शन ऑफ ए के इक्वल लिखा था, ए की वैल्यू कितनी है जीरो, तो किसके इक्वल आए, फंक्शन ऑफ जीरो के इक्वल आए। तो यहाँ से आपको पता है एल एच एल और आर एच एल कितनी आई है, फाइव अपॉन थ्री आई है, और आर एच एल भी कितनी आई है, five upon three is equals to function of zero. तो यहाँ से आप लिख सकते हो क्या कि फाइव अपॉन थ्री किसके इक्वल है बच्चों, function of zero. Function of zero का मतलब क्या है कि फंक्शन में एक्स की जगह क्या पुट करो आप, जीरो पुट करो। तो यहाँ पे आपको दिया हुआ है कि अगर एक्स कितना हो, जीरो हो, तो उस कंडीशन में फंक्शन की वैल्यू कितनी है, के है। दिया हुआ है एक्स अगर जीरो के इक्वल है तो फंक्शन किसके इक्वल है, के के इक्वल है। तो यहाँ से फंक्शन ऑफ जीरो की वैल्यू कितनी आ जाएगी, के। तो इसका मतलब के की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव अपॉन थ्री आ गई। इसका मतलब आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो गया इसमें, करेक्ट आंसर हो गया। ठीक है, तो अगर आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, मैंने यहाँ पे आपको कंप्लीटली सॉल्व करके बताया, लेकिन आपको एग्जाम में ऐसा नहीं करना, बिना मतलब के टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना। ओनली आप एल एच एल निकाल के देख लो या फिर आर एच एल निकाल के देख लो, अगर दोनों इक्वल आ रहे हैं तो आपको कंडीशन पता है, डायरेक्टली क्या करोगे, फाइव अपॉन थ्री किसके इक्वल है, यहाँ से देख लोगे फंक्शन ऑफ जीरो की वैल्यू के है, तो के की वैल्यू डायरेक्टली कितनी आ जाएगी, फाइव अपॉन थ्री आ जाएगी। ठीक है, तो इतना लंबा चौड़ा सॉल्यूशन करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है वहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर टू क्या है, a function f of x is continuous at a point x is equals to zero if four options आपके सामने है। ठीक है, यानी कि इन्होंने क्या कहा है कि फंक्शन ऑफ x क्या है, कंटिन्यूअस है किस पॉइंट पर, x is equals to zero पर। किन कंडीशंस में, आपके सामने फोर कंडीशंस दी हुई है। Limit function of x exist, भाई अगर इन ऑप्शंस को ना देखते हुए आप अगर देखो कंटिन्यूअस के लिए कंडीशन क्या होनी चाहिए कि आपकी एल एच एल क्या होनी चाहिए, आर एच एल के इक्वल, यानी कि लिमिट एग्जिस्ट करनी चाहिए एक तरीके से। लिमिट क्या करनी चाहिए, एग्जिस्ट करनी चाहिए, और किसके इक्वल आनी चाहिए, function of a. Function of a, a की वैल्यू कितनी दे रखी है, जीरो, यानी कि फंक्शन ऑफ जीरो के इक्वल आनी चाहिए। ठीक है, जहाँ पे जीरो किसके इक्वल है, ए के इक्वल है, यानी कि ये वाली कंडीशन हमारी एग्जिस्ट करनी चाहिए, तभी तो हमारा फंक्शन कंटिन्यूअस होगा। तो यहाँ पे ए ऑप्शन देखिए क्या है, limit function of x exist, हाँ जी करनी चाहिए, सही है। सेकंड ऑप्शन देखिए क्या है, फंक्शन ऑफ ए एग्जिस्ट, हाँ सही है, लेकिन हमें क्या चाहिए? Continuity के लिए चाहिए, ठीक है? तो हमें देखनी कौन सी परफेक्ट कंडीशन है। थर्ड कंडीशन क्या है कि limit x tends to a function of x, यानी कि जब हम फंक्शन ऑफ एक्स की लिमिट निकालें किस पे, एक्स टेंड्स टू ए पे, तो वो किसके इक्वल आनी चाहिए? फंक्शन ऑफ ए के इक्वल आनी चाहिए। तो ये क्या है हमारा बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन बैठ रहा है। क्यों? क्योंकि हम पहले क्या करते हैं, लिमिट फाइंड आउट करते हैं फंक्शन की, किस पे, एक्स टेंड्स टू ए पे। जब लिमिट हम जो निकालते हैं वो लिमिट क्या करे, एग्जिस्ट करे, तो वो किसके इक्वल है, लिमिट एग्जिस्ट कर जाए और किसके इक्वल आ जाए, फंक्शन ऑफ ए के इक्वल आ जाए, तभी तो हमारा फंक्शन कंटिन्यूअस होगा। इसका मतलब हमारा ऑप्शन नंबर सी क्या है, इसमें करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो इसी टाइप से बच्चों आपको क्वेश्चंस पूछे जाएँगे Continuity से, इससे ज़्यादा कुछ भी मतलब डिफिकल्ट लेवल नहीं आएगा इस वाले चैप्टर से। अगर आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएँगे तो इसी टाइप से पूछे जाएँगे ओनली, या तो आपको क्वेश्चन दे देगा जो कि मैंने अभी बताया, इससे पहले जो क्वेश्चन नंबर वन किया था उस टाइप के कई सारे क्वेश्चंस मैं आपको एक्सरसाइज में करा चुकी हूँ एग्जाम्पल्स वगैरह में, तो वहाँ से कर लेना। इससे पहले वीडियोज डल चुकी हैं इन चैप्टर्स की, तो वहाँ से देख लेना अगर आपने नहीं देखी है तो, ठीक है। तो इस टाइप से आपको सभी क्वेश्चन सॉल्व करके देखने पड़ेंगे, तो वो कंडीशन है, या फिर सेकंड कंडीशन आपसे कोई भी फॉर्मूला देके वो आपसे पूछ सकता है, ठीक है, कि कौन सी कंडीशन एग्जिस्ट कर रही है, कौन से पे कंटिन्यूअस होगा, कौन से पे डिसकंटिन्यूअस होगा, इस टाइप से, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में हम करेंगे Differentiability. देखो बच्चों दूसरी बात ये, मेरे वाली जो बुक है उसमें सब्जेक्टिव क्वेश्चंस ज़्यादा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस कम है, ठीक है। तो पाँच छः दे रखे हैं, लेकिन मुझे सिर्फ ये दो इंपॉर्टेंट लगे, इसलिए मैंने आपको Continuity से ओनली दो ही क्वेश्चंस कराए हैं, because जो बाकी के दो तीन दे रखे हैं उस टाइप के क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में नहीं पूछे जाएँगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए बच्चों क्या है, the function function of x is equals to modulus of x minus one is not differentiable at, यानी कि आपको क्वेश्चन में क्या बताना है कि जो फंक्शन है ये डिफरेंशिएबल नहीं है किस पॉइंट पर। फोर पॉइंट है, x is equals to zero पर, x is equals to minus one पर, x is equals to one और x is equals to two पर। तो इन फोर पॉइंट्स में से आपको बताना है कि किस पॉइंट पे ये फंक्शन क्या है, डिफरेंशिएबल नहीं है। तो आपको मैंने क्या बताया था मेथड डिफरेंशिएबल का, कि पहले आप क्या निकालते हो, प्रोग्रेसिव डेरिवेटिव निकालते हो, उसके बाद में रेग्रेसिव डेरिवेटिव निकालते हो। अगर वे दोनों इक्वल आ रहे हैं तो इसका मतलब फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा उस पॉइंट पे, और अगर इक्वल नहीं आ रहे हैं तो इसका मतलब क्या है कि फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होगा। अब प्रोग्रेसिव डेरिवेटिव क्या होता है, प्रोग्रेसिव डेरिवेटिव होता है आपका R F dash x zero. यहाँ पे एक्स जीरो क्या है, वो पॉइंट जिसपे हम क्या निकालते हैं, वैल्यू निकालते हैं, ठीक है। तो यहाँ से देखिए पहले हम क्या करेंगे बच्चों, अगर आपको ऑप्शंस गिवन है, ठीक है, ऑप्शंस गिवन है तो उस कंडीशन में आपको अलग तरीके से देखना होगा, और अगर आपको क्या क्वेश्चन दे रखा है तो उसमें आपको पॉइंट दिया हुआ होगा पर्टिकुलर, ठीक है। क्या कहेगा कि show that function of x is equals to this is not differentiable at the point x is equals to this, यानी कि जो भी पॉइंट देगा उस पर आपको निकालना है। तो यहाँ पे जो भी पॉइंट आपको गिवन होगा वो किसकी वैल्यू होगी, एक्स जीरो की वैल्यू होगी, ठीक है। अब यहाँ पे कैसे करें भाई, इसमें तो फोर ऑप्शंस है, चार ऑप्शंस को पुट कर करके देखना पड़ेगा, तो आपका बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, अगर आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है तो डायरेक्टली दिमाग लगाना है। अगर आपको कोई भी फंक्शन ऑफ एक्स गिवन है कितना, एक्स स्क्वायर या फिर फ़ंक्शन ऑफ़ एक्स दे रखा है कितना बच्चों? एक्स दे दिया, इस टाइप से दे दिया और इसका आपको क्या कह दिया? डिफ्रेंशिएशन करने के लिए कह दिया। तो आप इजीली कर दोगे, भाई एक्स का डिफ्रेंशिएशन वन हो जाएगा एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो जाएगा। लेकिन अगर आपसे क्या बोल दे, अगर आपसे क्या बोल दे function of x is equals to two दे दे, यानी कि कोई भी कांस्टेंट टर्म दे दे तो भी आप उसका डिफरेंशिएशन कर सकते हो। क्यों? Function of x is equals to two two कैसी है? कांस्टेंट टर्म कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन करोगे कितना आ जाएगा? ज़ीरो आ जाएगा। तो यही आंसर हो जाएगा। लेकिन अगर आपको फ़ंक्शन ऑफ़ एक्स ही क्या दे दे? ज़ीरो दे दे। किसी भी कंडीशन में आपका फ़ंक्शन ऑफ़ एक्स कितना आ जाए? ज़ीरो आ जाए। तो क्या आप डिफरेंशिएशन कर सकते हो? नहीं कर सकते। तो उस कंडीशन में अगर फ़ंक्शन ऑफ़ एक्स हमारा किसी भी कंडीशन में ज़ीरो आ रहा है तो उस कंडीशन में हमारा क्या होगा? वो फ़ंक्शन क्या होगा? डिफ्रेंशिएशन नहीं होगा उस पॉइंट पर, ठीक है? यानी कि फ़ंक्शन में जिस भी पॉइंट को पुट करने पर x की जगह हम अगर किसी भी पॉइंट को पुट कर रहे हैं, उस पॉइंट को पुट करने पे हमारा फ़ंक्शन क्या आ रहा है? ज़ीरो आ रहा है तो उस कंडीशन में हमारा जो फ़ंक्शन है वो डिफरेंशिएबल नहीं होगा, ठीक है? तो अब यहाँ से आप ऑप्शंस देख सकते हो, x is equals to zero function में x की जगह अगर हम ज़ीरो रखें, ज़ीरो माइनस वन कितना हो जाएगा? माइनस वन, और मॉडुलस ऑफ़ माइनस वन है तो माइनस वन को मॉडुलस से बाहर निकालोगे प्लस वन आएगा। तो आपको पता है अगर फ़ंक्शन ऑफ़ एक्स कितना है? वन है, फ़ंक्शन ऑफ़ एक्स कितना आ रहा है? वन आ रहा है, तो आप इसका इजीली क्या कर सकते हो? डिफ्रेंशिएशन कर सकते हो। सेकंड कंडीशन क्या है? X is equals to minus one, x की जगह माइनस वन रखोगे कितना हो जाएगा? Minus two, minus two modulus से बाहर निकल के कितना हो जाएगा? टू हो जाएगा, तो फ़ंक्शन ऑफ़ एक्स टू आ जाएगा। तीसरी कंडीशन क्या है? X is equals to one, यहाँ पे x की जगह वन पुट करोगे, वन माइनस वन ज़ीरो, तो इसका मतलब आपका फ़ंक्शन क्या बन रहा है? ज़ीरो बन रहा है। और फोर्थ कंडीशन क्या है? X is equals to two, two put करोगे तो कितना आ रहा है फ़ंक्शन ऑफ़ एक्स की वैल्यू? वन आ रही है। तो इनमें आप देखोगे कि जो आपके फ़र्स्ट ऑप्शन है और सेकंड ऑप्शन है और जो आपका फोर्थ ऑप्शन है, इन तीनों में तो फ़ंक्शन किसके इक्वल आ रहा है? कांस्टेंट टर्म के। तो आप इजीली क्या कर सकते हो? डिफ्रेंशिएशन कर सकते हो, क्योंकि डिफ्रेंशिएशन करने के बाद में कांस्टेंट टर्म का डिफ्रेंशिएशन आपको पता है ज़ीरो होता है। लेकिन अगर आप थर्ड वाले को देखो, थर्ड वाले में x की जगह क्या है? वन, यानी कि x के प्लेस पे अगर आप वन पुट करते हो तो फ़ंक्शन क्या आ रहा है हमारा? ज़ीरो आ रहा है। कितना आ रहा है? ज़ीरो। तो इस कंडीशन में आप डिफ्रेंशिएशन नहीं कर सकते। तो सीधी सी बात है कि कोई भी ऐसा आपको ऑप्शन देखना है जिसकी वैल्यू अगर हम फ़ंक्शन में पुट करें और हमारा फ़ंक्शन ज़ीरो आ रहा है उस पॉइंट पे, तो उसी पॉइंट पर क्या होगा, हमारा फ़ंक्शन जो है वो डिफरेंशिएबल नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए सीधा सा आप क्या ऑप्शन टिक कर दोगे, x is equals to one, क्योंकि x की प्लेस पे वन पुट करने से हमारा फ़ंक्शन क्या आ रहा है, डिफरेंशिएबल नहीं आ रहा है, क्योंकि कितना आ रहा है फ़ंक्शन, ज़ीरो आ रहा है, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में आपको सभी कुछ ना करते हुए, जितना भी मैंने आपको सॉल्यूशन वगैरह बता रखा है वो ना करते हुए ओनली इस चीज का ध्यान रखना है कि कौन सा पॉइंट ऐसा है जिसको फ़ंक्शन में पुट करने पर फ़ंक्शन कितना आ रहा है, ज़ीरो आ रहा है, ठीक है।
चलिए, ये तो बात हो गई बच्चों किसकी कि अगर हम डायरेक्ट देखें तो हमें पता चल गया, लेकिन कहीं कहीं बार फ़ंक्शन ऐसा मिल जाता है कि आप उसमें वैल्यूज़ पुट करके फाइंड नहीं कर पाते, ठीक है? तो उसके लिए क्या बता रखा है मैंने, आपको प्रोग्रेसिव डेरिवेटिव और रेग्रेसिव डेरिवेटिव निकालना होता है। तो प्रोग्रेसिव डेरिवेटिव क्या होता है? R f dash x zero, ठीक है? अब हमें पता चल गया कि x is equals to one पे फ़ंक्शन क्या है? डिफरेंशिएबल नहीं है। इसका मतलब इन सभी पॉइंट पर हमारा फ़ंक्शन क्या होगा? डिफरेंशिएबल होगा। तो पहले हम x is equals to one पे निकाल के देख लेते हैं, यानी x zero की जगह कितना पुट करेंगे? वन पुट करेंगे, ठीक है? तो यहाँ से r f डैश वन की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। R f dash x zero किसके इक्वल होता था बच्चों? Limit h tends to zero function of x zero plus h. X zero की वैल्यू कितनी है? वन। तो वन प्लस एच माइनस के कितना होता था? Function of x zero. Function of x zero की वैल्यू कितनी है? वन है, और अपॉन में कितना होता था? एच होता था, ठीक है? तो यहाँ से देखिए आपका फ़ंक्शन क्या बन जाएगा? Limit h tends to zero. Function में क्या रखोगे? एक्स की जगह क्या पुट करोगे? वन प्लस एच पुट करोगे। तो एक्स ये रहा, इसकी जगह वन प्लस एच रखना कितना आ जाएगा? वन प्लस एच माइनस के वन, और कितना है? माइनस के फ़ंक्शन ऑफ़ वन, यानी कि फ़ंक्शन में x की जगह कितना पुट करोगे? वन। तो x की जगह वन पुट करोगे, वन माइनस वन ज़ीरो, यानी कि इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? ज़ीरो। और अपॉन में कितना है? H है। यहाँ से देखिए वन से वन कैंसिल आउट, ऊपर कितना बचेगा? H। तो limit h tends to zero, ऊपर टर्म बन गई, h मॉडुलस से बाहर निकलेगा तो भी h, और अपॉन में h, h से h कैंसिल आउट कितना आ गया? वन। तो इसका मतलब प्रोग्रेसिव डेरिवेटिव की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों? वन आ गई। सेम ऐसे ही क्या निकालेंगे बच्चों? रेग्रेसिव डेरिवेटिव की वैल्यू, यानी कि L f dash x zero की वैल्यू तो कितनी होगी? Limit h tends to zero function of x zero minus h minus के फ़ंक्शन ऑफ़ एक्स ज़ीरो, और अपॉन में कितना आएगा? माइनस के एच आ जाएगा। एक्स ज़ीरो की वैल्यू कितनी है बच्चों? वन है, ठीक है? तो एल एफ़ डैश वन की वैल्यू कितनी आएगी? Limit h tends to zero function में एक्स ज़ीरो, एक्स ज़ीरो कितना लोगे बच्चों? वन लोगे, ठीक है? तो फ़ंक्शन में एक्स की जगह क्या पुट करना होगा हमें? वन माइनस एच। तो यहाँ पे देखिए कितना आ जाएगा term, one minus h minus one और माइनस फ़ंक्शन ऑफ़ वन की वैल्यू कितनी आई थी? ज़ीरो, और अपॉन में टर्म कितनी है? माइनस एच। यहाँ से देखिए वन से वन कैंसिल आउट हो जाएगा। माइनस एच को जब आप मॉडुलस से बाहर निकालोगे तो कितना हो जाएगा? प्लस एच हो जाएगा। तो यहाँ से टर्म आ जाएगी limit h tends to zero, ये माइनस एच मॉडुलस से बाहर निकालोगे एच हो जाएगा और अपॉन में कितना है? माइनस एच। एच से एच कैंसिल आउट करोगे कितना आएगा? माइनस के वन आएगा। तो यानी कि L f dash x zero या फिर वन, यानी कि आपका जो रेग्रेसिव डेरिवेटिव आया उसकी वैल्यू कितनी आई? माइनस वन, और प्रोग्रेसिव डेरिवेटिव की वैल्यू कितनी आई? वन आई। तो दोनों इक्वल नहीं आ रहे, इसका मतलब आपका जो फ़ंक्शन है वो x is equals to one पर डिफरेंशिएबल नहीं होगा, ठीक है? क्योंकि डिफरेंशिएबल के लिए कंडीशन क्या है कि आपका रेग्रेसिव डेरिवेटिव और प्रोग्रेसिव डेरिवेटिव दोनों इक्वल आने चाहिए, ठीक है? तो इस टाइप से आप क्या करोगे, सभी पॉइंट्स मतलब जो भी पॉइंट आपको गिवन होगा सब्जेक्टिव के लिए आप क्या करोगे, जिनके सब्जेक्टिव पेपर है वो क्या करोगे, सॉल्यूशन आपको पूरा करके दिखाना पड़ेगा कि हाँ जी ये वाला जो पॉइंट है, इस वाले पॉइंट पर आपका जो फंक्शन है वो डिफरेंशिएबल है या फिर नहीं है। लेकिन ऑब्जेक्टिव वाले सिंपल जैसे कि मैंने पहले आपको मेथड बताया उस टाइप से कर सकते हो, ठीक है। और अगर आपका कोई क्वेश्चन इस टाइप से फंस जाता है कि आप उसमें डायरेक्ट वैल्यूज पुट करके पॉइंट की नहीं फाइंड कर पा रहे कि फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा या नहीं, तो उस कंडीशन में आप क्या कर सकते हो, पूरा सॉल्यूशन करके देख सकते हो, ठीक है। देखिए बच्चों उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, the function f x is equals to modulus of x plus three is not differentiable at this, यानी कि आपको बताना है कि किस पॉइंट पर आपका जो फंक्शन है वो डिफरेंशिएबल नहीं होगा, ठीक है। पॉइंट्स है चार, x is equals to three है, माइनस थ्री है, जीरो और वन, यानी कि x की वैल्यू क्या पुट करने पर आपका जो फंक्शन है वो क्या नहीं हो रहा, डिफरेंशिएबल नहीं हो रहा है, ठीक है। तो जैसे कि अभी इससे पहले वाला क्वेश्चन किया है, सेम उसी की तरह रख के देखेंगे यहाँ पे। तो अगर आप फंक्शन में x की जगह थ्री पुट करते हो तो यहाँ पे थ्री पुट करा, थ्री प्लस थ्री कितना हो जाएगा, सिक्स, कॉन्स्टेंट टर्म बन रही है, डिफरेंशिएशन इजीली हो जाएगा। सी रखते हो यानी कि x की जगह जीरो पुट करते हो तो जीरो में थ्री ऐड करोगे फिर से थ्री, यानी कि फिर भी डिफरेंशिएबल होगा। और x की प्लेस पे अगर आप वन पुट करते हो तो थ्री और वन फोर, फिर भी एक कांस्टेंट टर्म आ रही है यानी कि उस पर भी डिफरेंशिएबल होगा। बचा आपका बी पॉइंट। अब बी पॉइंट पे देखो x is equals to कितना है, माइनस थ्री, यानी कि x की प्लेस पे अगर आप माइनस थ्री पुट करते हो तो यहाँ पे देखिए माइनस थ्री और प्लस थ्री, थ्री में से माइनस करोगे थ्री कितना हो जाएगा, जीरो, यानी कि फंक्शन कितना आ जाएगा, फंक्शन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो। कब, अगर हम x के प्लेस पे माइनस थ्री पुट करते हैं तो, तो इसलिए आपका जो फंक्शन है वो x is equals to minus three पे क्या नहीं होगा, डिफरेंशिएबल नहीं होगा, क्योंकि फंक्शन की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी क्या होगा बच्चों, इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा, ठीक है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फाइव है, क्या है क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें आपका ये बी ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, a function function of x is differentiable at x is equals to a if, यानी कि कोई भी फंक्शन जो है वो डिफरेंशिएबल होगा किस पॉइंट पर, ए पर, x is equals to a पर इफ, कौन सी कंडीशंस में, फोर कंडीशंस आपके सामने लिखी हुई हैं। अब इन फोर कंडीशंस को ना देखते हुए आप क्वेश्चन की जो फर्स्ट लाइन है उसको पढ़ते ही देखिए, इन्होंने क्या कहा, क्या कहा है कि कोई भी फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा x is equals to a पर किस कंडीशन में। हमें पता है फंक्शन डिफरेंशिएबल कब होता है कि अगर उसका रेग्रेसिव डेरिवेटिव किस पॉइंट पर, जिस पॉइंट पर वो पूछे, तो किस पॉइंट पर क्या रहा है वो x is equals to a पर, यानी कि x जीरो की वैल्यू कितनी लोगे, a। तो अगर हमारा रेग्रेसिव डेरिवेटिव क्या आ जाए, सॉरी प्रोग्रेसिव डेरिवेटिव क्या आ जाए, रेग्रेसिव डेरिवेटिव के इक्वल आ जाए, किस पर, उस पॉइंट पर। पॉइंट क्या लिया हमने, x जीरो क्या होता है, पॉइंट, और पॉइंट कितना दे रखा है इन्होंने, x is equals to a, तो x जीरो की जगह कितना रखेंगे, a रखेंगे। तो यानी कि इस कंडीशन में हमारा फंक्शन जो होगा वो क्या होगा, डिफरेंशिएबल होगा x is equals to a पर। तो देखिए कौन कौन से ऑप्शन है, फर्स्ट ये रहा, सेकंड ये रहा, सी ये रहा, डी ये रहा। तो कौन से ऑप्शन हमारे करेक्ट आ रहा है, फर्स्ट ऑप्शन हमारा क्या आ रहा है, करेक्ट आ रहा है, यानी कि रेग्रेसिव डेरिवेटिव किसके इक्वल है, प्रोग्रेसिव डेरिवेटिव के इक्वल है। तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए क्या होगा, इसमें करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, नोट कीजिए।
क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, इसके बाद में बच्चों क्या है? The function function of x is equals to modulus of x at x is equals to 0 shall be differentiable, discontinuous, continuous but not differentiable and none of these. यानी कि जो फ़ंक्शन है फ़ंक्शन ऑफ़ x कितना दिया हुआ है आपको? Modulus of x function of x कितना दिया हुआ है? मॉडुलस ऑफ़ x तो आपको बताना है कि ये फ़ंक्शन क्या होगा, किस पर x is equals to zero पर। डिफरेंशिएबल होगा डिसकंटिन्यूअस होगा कंटिन्यूअस होगा, लेकिन डिफरेंशिएबल नहीं होगा या फिर इनमें से कुछ नहीं। तो यहाँ पे देखिए कंडीशंस क्या क्या है? डिफरेंशिएबल अगर हम डिफरेंशिएबल की बात करें x is equals to zero पर पॉइंट क्या है? X is equals to zero पर हमें देखना है। तो यहाँ पे देखिए, अगर हम फ़ंक्शन में x की वैल्यू कितनी पुट करें? ज़ीरो तो ज़ीरो पुट करने पर हमारा फ़ंक्शन क्या हो जाएगा? ज़ीरो यानी कि अगर फ़ंक्शन ऑफ़ x की वैल्यू ज़ीरो आ रही है x is equals to zero पर, इसका मतलब क्या है कि फ़ंक्शन जो है वो हमारा डिफरेंशिएबल नहीं होगा। फ़ंक्शन क्या है? डिफरेंशिएबल नहीं होगा। तो ऑप्शंस में देखिए कौन कौन से डिफरेंशिएबल होगा? नहीं तो फ़र्स्ट ऑप्शन तो गलत हो गया। डिसकंटिन्यूअस का भी हमें नहीं पता। सेकंड ऑप्शन क्या है? But not differentiable not differentiable यानी कि डिफरेंशिएबल नहीं होगा। तो एक कंडीशन तो हमारी सेटिस्फाई हो रही है किसके लिए? बी के लिए। तो बी में और क्या है? कंटिन्यूअस भी तो है तो हमें कंटिन्यूअस के लिए भी चेक करना होगा कि फ़ंक्शन जो है वो कंटिन्यूअस होगा या फिर नहीं होगा, क्योंकि डिफरेंशिएबल तो चेक कर लिया डिफरेंशिएबल तो होगा ही नहीं। अब बची कंटिन्यूअस कंटिन्यूअस के लिए हमें क्या करना होता है बच्चों? लेफ़्ट हैंड लिमिट निकालनी होती है राइट हैंड लिमिट निकालनी होती है, और अगर वो किसके इक्वल आ जाए? फ़ंक्शन ऑफ़ ए के equal function of a a की वैल्यू क्या है यहाँ पे? ज़ीरो यानी कि फ़ंक्शन ऑफ़ ज़ीरो के इक्वल आ जाए, जो कि कितनी आएगी वैल्यू ज़ीरो तो उस कंडीशन में हमारा फ़ंक्शन क्या हो जाएगा? कंटिन्यूअस हो जाएगा। तो देख लेते हैं पहले एल एच एल यानी कि लेफ़्ट हैंड लिमिट निकालते हैं। कैसे निकालते हैं? Function of a minus zero a की वैल्यू कितनी है? ज़ीरो तो zero minus zero is equals to limit h tends to zero function of a minus h यानी ज़ीरो माइनस एच अब फ़ंक्शन में क्या करेंगे? एक्स की जगह क्या पुट करोगे बच्चों? ज़ीरो माइनस एच पुट करोगे तो टर्म आ जाएगी limit h tends to zero यहाँ पे देखिए मॉडुलस ऑफ़ एक्स में एक्स की जगह कितना पुट करोगे? ज़ीरो माइनस एच पुट करोगे। ज़ीरो में से एच माइनस करोगे माइनस एच और माइनस एच को अगर आप मॉडुलस से बाहर निकालोगे तो कितना आएगा? प्लस का एच तो टर्म आ जाएगी limit h tends to zero function of h जब आप लिमिट पुट करोगे एच की जगह ज़ीरो रखोगे तो टर्म कितनी आ जाएगी? ज़ीरो यानी कि एल एच एल की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों? ज़ीरो आ गई। सेम किसके लिए करेंगे? आर एच एल के, यानी कि राइट हैंड लिमिट निकालोगे। उसके लिए क्या करोगे? ज़ीरो प्लस ज़ीरो यानी कि ज़ीरो प्लस एच फ़ंक्शन में भी ज़ीरो प्लस एच रखोगे तो वैल्यू फिर से कितनी आएगी आर एच एल के लिए भी? ज़ीरो आ जाएगी। तो इसका मतलब क्या है कि हमारा एल एच एल जो है, वो आर एच एल के इक्वल तो है, लेकिन अभी हमें फ़ंक्शन ऑफ़ ए के लिए भी तो देखना है फ़ंक्शन ऑफ़ ए ए की वैल्यू कितनी है? ज़ीरो यानी कि फ़ंक्शन में अगर हम एक्स की जगह ज़ीरो पुट करें तो वो कितना आ रहा है? यहाँ पे देखिए एक्स की जगह ज़ीरो पुट करोगे ज़ीरो आ जाएगा, यानी कि फ़ंक्शन ऑफ़ ज़ीरो के इक्वल भी तो आ रही है टर्म हमारी। L H L R H L दोनों इक्वल आ रहे हैं, यो भी ज़ीरो आ रहा है, ये भी ज़ीरो आ रहा है, और फ़ंक्शन ऑफ़ ज़ीरो की वैल्यू भी कितनी आ रही है? ज़ीरो आ रही है। तो अगर हमारी ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, इसका मतलब क्या है कि हमारा फ़ंक्शन जो है वो कंटिन्यूअस है किस पर? At x is equals to zero पर, ठीक है? तो फ़ंक्शन कंटिन्यूअस तो है, लेकिन डिफरेंशिएबल नहीं है, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर बी क्या होगा बच्चों इसमें?
करेक्ट आंसर होगा, ठीक है? लास्ट वाली लाइंस आपको नहीं दिखाई दे रही थी तो अब देख लेना एक बार, दिखाई दे गई होगी। हमारे, हमने जब लिमिट पुट करी एच टेंड्स टू ज़ीरो पर तो एच की वैल्यू कितनी आ गई? ज़ीरो यानी कि एल एच एल और आर एच एल दोनों कैसी आ गई? ज़ीरो ज़ीरो यानी कि इक्वल आ गई। और फ़ंक्शन ऑफ़ ज़ीरो की वैल्यू भी कितनी है? ज़ीरो तो इसका मतलब ये तीनों कंडीशंस इक्वल आ गई तो हमारी कंडीशन जो है किसके लिए? कंटिन्यूस के लिए, वो हमारी क्या हो गई? सेटिस्फाई हो गई। तो हमारा फ़ंक्शन क्या हो गया? कंटिन्यूस हो गया at x is equals to zero पर, ठीक है? इसको नोट कीजिए, उसके बाद में क्वेश्चन नंबर सेवन करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए बच्चों क्या है? The function function of x is equals to sine x is increasing in the interval आपके सामने फोर इंटरवल्स दिए हुए हैं ज़ीरो टू पाई सेकंड है zero to pi by two third है pi by four to three pi by four and fourth है pi by two to pi एक चीज़ का ध्यान रखना बच्चों, यहाँ पे जितने भी क्वेश्चंस मैं आपको कराती हूँ, ये ऐसी नहीं कि मैंने एवे ही उठाए और करा दिए, सभी क्वेश्चंस आपके प्रीवियस ईयर पेपर्स में आए हुए क्वेश्चंस है, ठीक है? तो जितने मैं यहाँ पे कराती हूँ वो सिर्फ़ प्रैक्टिस के लिए कि आपको किस टाइप से क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं एग्ज़ाम में। और दूसरी चीज़ ये कि आपके पास में जो बुक होगी उसमें कई सारे जो मतलब एक्सरसाइज जो होंगी उसमें बहुत सारे आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन गिवन होंगे या फिर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की अलग से भी बुक्स आती हैं, आपने ले ली होंगी तो वहाँ से आप इन सभी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है? क्योंकि इसमें भी जो क्वेश्चंस आते हैं वो आपके उन्हीं से आते हैं जो मैंने आपको सब्जेक्टिव में सारा कराया हुआ है, ठीक है? क्योंकि बेसिक और आपके जो भी सॉल्यूशन होते हैं क्वेश्चंस के, जब तक आपको वो नहीं आएँगे तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपसे हिलेंगे भी नहीं। तो पहले आपको वो कवर करने होंगे, उसके बाद में ये आपको प्रैक्टिस के तौर पर करने हैं सभी, ठीक है? तो क्या है क्वेश्चन नंबर सेवन में आपको बताने की फ़ंक्शन ऑफ़ एक्स क्या दे रखा है बच्चों? साइन एक्स दे रखा है। कितना दे रखा है? साइन एक्स तो साइन एक्स बताना है आपको इंक्रीजिंग होगा। ये फ़ंक्शन हमारा इंक्रीजिंग होगा किस इंटरवल में? फ़र्स्ट इंटरवल क्या दे रखा है? ज़ीरो टू पाई दे रखा है। तो इंटरवल में इसमें देखोगे तो इसका मतलब क्या, अगर ये क्लोज इंटरवल है तो इसका मतलब इसमें ज़ीरो भी एग्जिस्ट करेगा और पाई भी। तो अगर हम ज़ीरो पुट करें, एक्स के प्लेस पे ज़ीरो पुट करें तो साइन ज़ीरो की वैल्यू कितनी होती है बच्चों? ज़ीरो होती है। उसके बाद में अगर हम पाई पुट करें तो साइन पाई की वैल्यू कितनी होती है? ज़ीरो होती है। तो इसका मतलब अगर हम इन पॉइंट्स को पुट कर रहे हैं तो हमारी वैल्यूज़ कितनी आ रही है? ज़ीरो से ज़ीरो पे जा, जा रही है। इंटरवल के अंदर क्या होता है कि जो हमारी फ़र्स्ट वाली टर्म होती है वो कैसी होती है? छोटी। और उससे आगे की जो सभी टर्म्स होती है वो कैसी चली जाती है? बढ़ती हुई चली जाती है। यानी कि आपकी जो सीरीज़ होती है वो कैसी होती है? असेंडिंग ऑर्डर में होती है, ठीक है, बढ़ते हुए क्रम में। तो यहाँ पे देखिए ज़ीरो से ज़ीरो पे ही जा रही है, तो इसका मतलब क्या है? इसमें तो घट रही है टर्म्स, ठीक है। तो इसका मतलब आपका ऑप्शन नंबर वन तो क्या नहीं होगा बच्चों, करेक्ट होगा नहीं, क्योंकि टर्म्स किस पे जा रही है? ज़ीरो से स्टार्ट होकर ज़ीरो पे एंड हो रही है। उसके बाद में सेकंड ऑप्शन देखते हैं कितना है, zero to pi by two. X के प्लेस पे अगर हम ज़ीरो पुट करें, साइन ज़ीरो कितना होता है? ज़ीरो, और pi by two, sine pi by two की वैल्यू कितनी होती है? वन होती है। तो यहाँ से आप देखो इस वाले इंटरवल में इंटरवल में वैल्यूज क्या हो रही है? ज़ीरो से वन पे जा रही हैं, ठीक है। तो इसका मतलब बढ़ती हुई जा रही है। तो यहाँ पे क्या होगा, इसके लिए जो फ़ंक्शन है वो कैसा होगा? इंक्रीजिंग होगा।
थर्ड ऑप्शन क्या है? Pi by four to three pi by four. तो अगर आप एक्स के प्लेस पे पाई बाय फोर पुट करते हो तो साइन पाई बाय फोर की वैल्यू कितनी होती है बच्चों? One upon under root two होती है। सेम ऐसी अगर आप sine three pi by four की वैल्यू निकालो तो वो कितनी होगी? माइनस के one upon under root two होगी। तो अगर पॉजिटिव से निगेटिव की साइड जा रहा है इंटरवल्स में वैल्यूज तो इसका मतलब क्या है? ये भी आपका डिक्रीजिंग ही होगा। तो इसमें भी साइन एक्स इंक्रीजिंग नहीं होगा तो इसका मतलब ये वाला ऑप्शन भी क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। उसके बाद में फोर ऑप्शन क्या है? Pi by two to pi. तो अगर आप वैल्यूज देखो साइन पाई बाय टू कितना होता है? वन होता है। और साइन पाई की वैल्यू कितनी होती है? ज़ीरो। इसका मतलब वन से किस पे जा रही है? ज़ीरो पे। तो आपका कौन सा सीक्वेंस चल रहा है? डिसेंडिंग ऑर्डर वाला, जबकि मैंने आपको बताया कोई भी जो फ़ंक्शन है वो इंक्रीजिंग कब होगा? अगर हमारी सीरीज़ किसमें जा रही है? असेंडिंग ऑर्डर में, यानी कि बढ़ते हुए क्रम में जा रही है। तो ये भी आपका क्या हो गया? ऑप्शन नंबर डी भी गलत ऑप्शन हो गया। तो इसका मतलब आपका आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर बी जो है वो आपका करेक्ट आंसर होगा। इसमें क्या आ रहा है? हमारा फ़ंक्शन इंक्रीज हो रहा है, यानी कि बढ़ता हुआ जा रहा है, ठीक है? तो इस टाइप से आपको क्वेश्चंस देखने हैं और उनके सॉल्यूशंस करने हैं। इसी टाइप के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, ठीक है? बाकी जितने भी क्वेश्चंस आपकी बुक में आप प्रैक्टिस के लिए उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। अगर किसी भी क्वेश्चन में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप पूछ सकते हो, ठीक है? उसके लिए कोई भी मनाही नहीं है। और बच्चों, अब तक के लिए मैं बहुत ज़्यादा माफ़ी चाहूँगी आपसे, क्योंकि अब तक आपकी जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की क्लास थी वो बीच में डिले हो गई थी। बट अब से आपको रेगुलर क्लासेस मिला करेंगे, डेली मैं एक क्लास आपकी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की डाल दिया करूँगी, ठीक है? तो इस video में बस इतना ही। अगर आपको video अच्छी लगी हो तो video को लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमारे साथ में जुड़ सकें, क्योंकि एग्जाम्स आने वाले हैं तो सभी बच्चों को इस टाइम पे प्रिपरेशन करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है? तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, धन्यवाद।